नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज नाइन भारत और मैं हूँ आपके साथ असोग चौहान देश और दुनिया की तमाम खुबरों पर आएए डालते हैं एक नज़ानी दिली के बलसवा डेरी फ्लाई ओबर के उपर हुए सलक हास्सा साम के वक्त संतुलन खोकर पल्टा टेंपू ड्राइबर गंभी रूप से हुआ घायल टेंपू चालक को घायल अवस्था में इलाज के लिए बाबु जग जीवन दाम अस्पताल में कराये गया भरती सलक हास्से की वज़े से आउटर रिंग रोड पर लगा बिश के से सामने आया है जहां फ्लाइबर के उपर देर साम अचालक एक टेंपू बेकाबू होकर प्रड़ गया जिसमें टेंपू चालक को गमिर चोट आई और उसे इलाज के लिए नजदी की अस्पताल में बढ़ती कराये गया साम के वक्त मुकरबा चोग से बुरारी के तरफ आते हुए जैसे ही कामर्सियल टेंपू भलसवा फ्लाइबर के उपर चला तो एक वहां को ओबर टेट करने के चलते बेकाबू हो गया रफ्तार तेज होने के वज़े से चालक टेंपू पर काबू नहीं कर पाया और अचालक टेंपू फ्लाइबर पर ही पलट गया जिसके चलते टेंपू चालक भी गम्ही रूप से घायल हुआ और उसे आसपास के लोगों ने नस्दीकी बाबू जग जीवन हम अस्पताल में इलाज के लिए भरती कराया हाईबे पर टेंपू पलटनी के वज़े से कई किलो मिल्यों तक का लंबा जाम लगा और लोगों को भी प पुलिस को पुरे मामले की जानकारी दी गई जहां पुलिस मौके पर पहुँची और दो घंटे के बाग फलते हुए टेंपू को हाईबे से अटागर दूर किया गया न्यूज जाइन भारत के लिए देली से संजै सिंकी रिपोर्ट यहां खबरों का सिलसिला कभी नहीं थमता सिर्फ और सिर्फ बने रहे निउज नाइन भारत पर अब चाहूंगा इजाजर नमस्कार